स्वागत है आपका Prime TV में, मैं हूं आपके साथ मयूरी श्रीवास्तव। वक्त हो गया है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का। Hardoi में डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य दौरे पर रहे। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस अंत की ओर है। डिप्टी सीएम ने कांग्रेस नेता श्री कृष्ण दिए गए बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने यह भी कहा कि देश और प्रदेश में बीजेपी की सरकार लोकहित में काम कर रही है। नगर निकाय का चुनाव आने वाला है, ऐसे में निकाय चुनाव के बाद ट्रिपल इंजन की सरकार उत्तर प्रदेश में चलेगी और 2024 के इलेक्शन में 80 की 80 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत कर आएगी।
बस इतनी ही है, जब नाश मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है। अब अगर भगवान श्री कृष्ण के द्वारा कुरुक्षेत्र में अर्जुन को गीता का उपदेश दिया गया और उस पर कांग्रेस का नेता कोई ऐसा उपदेश देश के सामने प्रकट कर रहा है, तो मैं समझता हूं कि कांग्रेस अपने अंत की ओर है और ऐसे जो नेताओं के बयान हैं उस पर कांग्रेस के अध्यक्ष जो बने हैं अभी नए नए, उनको अपनी प्रतिक्रिया देनी चाहिए, श्रीमती सोनिया गांधी जी को बताना चाहिए और श्री राहुल गांधी जी को बताना चाहिए कि उस पर उनके विचार क्या हैं। यह तो देश की भावनाओं को आहत करने वाली भाषा है।